हम देखेंगे। वो दिन के जिसका वादा है, जो लोहे अज़ल में लिखा है, हम देखेंगे।
स्वागत है आपका वक्त की आवाज के एक और एपिसोड में, जिसका नाम है लफड़ा काइको रे। घड़ी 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 लफड़ा काइको रे, झोपड़े में झंझट झमेला काइको रे।
अरे घड़ी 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 लफड़ा काय को रे, ये लोचा काय को रे, झोपड़े में झंझट झमेला काय को रे।
लगभग 1980 के दशक के आखिर से जातिवाद विरोधी आंदोलन यानी कि एंटी कास्ट मूवमेंट के तहत साहित्य, कविता और संगीत का बढ़त देखा गया था। आज हम उस संगीत की एक परंपरा के बारे में चर्चा करेंगे और उस संगीत के एक महान प्रतिनिधि से मिलेंगे। Let me introduce you to Sambhaji Bhagat from the Lok Shahir tradition in Maharashtra. Sambhaji Bhagat, a Lok Shahir, a people's poet.
काय का राईट, काय का राईट, काय का फाईट, काय का राईट, काय का फाईट, भरम काय को रे, भेजा गरम काय को रे। अरे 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 हा। जलाए जिंदगी ऐसा धर्म काय को रे।
घड़ी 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 लफड़ा काय को रे, ये लोचा काय को रे, झोपड़े में झंझट झमेला काय को रे। काय का राइट, काय का फाइट, काय का राइट, काय का
लॉकडाउन से ठीक पहले हमने संभाजी भगत से बातचीत की थी। उन्होंने हमें अपने रीसेंट कैंपेन के बारे में बताया। वो महाराष्ट्र के अलग-अलग हिस्सों में गानों के जरिए हमारे संविधान या कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में जनता से चर्चा कर रहे थे। संभाजी भाई, स्टूडियो में आने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, आपका स्वागत है।
नमस्ते। धन्यवाद।
अम, शुरू करने से पहले आ, मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि इन दिनों आप क्या गा रहे हैं?
अभी जो हम जा जा के बस्तियों में जो काम कर रहे हैं और गा रहे हैं, ये बेसिकली एंटी फासिस्ट है, एंटी कास्ट है, प्रो वुमन है और कॉन्स्टिट्यूशन के लिए गा रहे हैं। तो ये बेसिकली हम लोग गाना जा जा के गा रहे हैं। भाळावर काळोखाच्या भीम उजेड कोरतो, काळ्या आईच्या उरात भीम लेखन्या पेरतो पेरतो गामाये भीम लेखन्या पेरतो घेर लग आडराणी घेर लग आडराणी हमलेवार चहू कुणी सोडवा सोडवा संविधान सोडवा जनांचं विधान सोडवा सोडवा संविधान सोडवा जनांचं विधान। Constitution is a people statement तो उसको बचाओ करके ये गाना है मराठी में।
हम्म। तो ये नया गाना आपने तैयार किया है?
ये नया गाना है, बहुत बच्चे भी गा रहे हैं।
हाँ, हाँ।
हम उसके साथ काम भी कर रहे हैं।
हम्म।
मतलब कॉन्स्टिट्यूशन का जो प्रियम्बल है,
हम्म।
सिर्फ हम गाना नहीं गाते हैं, हम कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल का एक प्रशिक्षण देते हैं, साक्षरता बनाते हैं, डोर टू डोर जाके लोगों को इकट्ठा करते हैं, साक्षरता करते हैं और उसके बाद में जो बच्चे हैं घरों घरों में उनको इकट्ठा करके हम लोग इंसानियत की पाठशालाएं शुरू किए हैं झुग्गी झोपड़ियों में।
हम्म।
चित्र बनाने के लिए सिखा रहे हैं और स्टोरी बनाने के लिए सिखा रहे हैं, गेम्स कैसे बनाना है वो सिखा। तो इस तरह से इंसानियत की पाठशालाएं भी एक कल्चर का भाग करके हम शुरू किए हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। इंसानियत की पाठशाला, ये तो बहुत ही अम, अच्छा आइडिया है।
हाँ। हाँ।
अम, तो आप अ, जो गाते हैं, अ, अ, आप तो लोक शाहिर हैं, अ, शाहिरी ट्रेडिशन से आते हैं और आप भीम गीत अ, की परंपरा से भी आते हैं।
हम्म। भी गाते हैं। हम्म।
तो आप अ, कुछ हमें ये बता सकते हैं कि भीम गीत को लोक शाहिर होते हुए गाना, इसका मतलब क्या है?
देखिए, ये लोक शायरी की जो परंपरा है इस देश में बहुत पुरातन है, क्योंकि हमारी सारी मतलब विधा जो है, हम सांस्कृतिक विधा जो है ये ओरल है, हमारा ट्रेडिशन ओरल है, मौखिक है, हजारों साल से हम मौखिक है, क्योंकि हमको लिखने के लिए और पढ़ने के लिए चांस नहीं दिया गया। तो इस देश में औरतें और जो बाइकॉटेड लोग जो है, जो बहिष्कृत लोग हैं, ये दोनों का कल्चर जो है वो मौखिक है, ओरल है, और ये हजारों साल से ओरली ही कर रहे हैं।
हम्म।
तो जब ये भीम गीत का जो कंसेप्ट है उसके पहले यहाँ शायरी आता है, छत्रपति शिवाजी महाराज के वक्त में, मेडिवल पीरियड में ये जो टैलेंट है निचले तबकों में, इसको बराबर से आइडेंटिफाई किया और एक स्वराज बनाने के लिए उसको इकट्ठा किया। और वो लोग दो काम करते थे, जैसे कि आज ये चैनल है तो वो पत्रकार जैसे थे, जो चीज़ होता है उसको लिखते थे, हम लिखते थे मतलब बनाते थे और दूसरे जगह जाके वैसे के वैसे बताते थे।
हम्म।
तो उससे वो शुरू हो गई शायरी।
हम्म।
उसके बाद में ये जो परंपरा है वो पेशवाई के अंदर ख़त्म हो चुकी और उसको मतलब औरतों के खिलाफ में वापरा गया और दरबारी लोगों का प्रेज करने के लिए और स्तुतिगान के रूप में उसको बनाया। फिर बाद में जब महात्मा ज्योतिराव फुले वो आते हैं तो वो ये पूरी परंपरा जो है वो नई तरीके से खड़े करते हैं और जो दबे कुचले हुए लोग हैं, औरतें हैं, उनके उत्थान के लिए, उनके जो कॉन्शियसनेस रेजिंग के लिए ये काम शुरू करते हैं।
हम्म। हम्म।
उसको सत्यशोधकी जलसे महाराष्ट्र में कहते हैं।
हम्म।
और उसके बाद में फुले जी का अंत हो जाता है, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की मूवमेंट महाराष्ट्र में शुरू हो जाती है। इसमें ये सत्यशोधक के जलसे नहीं, लेकिन अंबेडकरी जलसे शुरू हो गए।
हम्म।
तो ये अंबेडकरी जलसे जो है भीम गीत की परंपरा को शुरू करने वाले लोग हैं।
हम्म।
इसका हमारे शायरी के साथ में संबंध है।
हम्म।
आ, वो ज़्यादा करके भीम गीत में एंटी कास्ट कंटेंट ज़्यादा रहता है और शायरी में एंटी कास्ट भी होता है और बाकी सारे प्रॉब्लम्स के बारे में होता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये दोनों कोई अलग चीज़ नहीं, क्योंकि दोनों ट्रेडिशन जो है वो निचले तबकों की ट्रेडिशन है, तो इसमें कोई मतलब अंतर विरोध नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
फॉर्म थोड़ा बहुत अलग है। अब ये जो दूसरा एक ट्रेडिशन रहा है जो साम्यवादी ट्रेडिशन है, ये साम्यवादी ट्रेडिशन हमारे महाराष्ट्र में या देश भर में नाइनटीन ट्वेंटी फोर से शुरू हो जाती है और थर्टीज़ के बाद में थर्टी फाइव में लाल बावटा कलापथक तक शुरू हो जाता है।
हम्म। हम्म।
पूरे दुनिया के जो टॉयलिंग मासेस है उनको इकट्ठा आके इस दुनिया को अच्छा बनाना चाहिए, ये एक सपना था उनका।
हम्म।
उससे अन्ना भाऊ साठे, अमर शेख जैसे महान कलाकार आए, उनको भी लोग शायर बोलते हैं।
हम्म। उनको भी तो लोक शाहिर कहा जाता है।
व्यर्थ न हो बलिदान बलिदान। हिमालयाच्या जरी शिखरावर पवित्रतेचे पडे कलेवर माणुसकीच्या मुडद्यावरती थय थय रे हैवान हे व्यर्थ न हो बलिदान।
तो ये दोनों, ये जो लेफ्ट और अम्बेडकराइट जो शायरी है ना, ये साइड बाय साइड चलते रहा है और एक दूसरे को मदद करते भी रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये परंपरा रही है ऑल टुगेदर, भीम गीत, शायरी और लेफ्ट का जो कंट्रीब्यूशन है।
हम्म। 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 तो ये संगीतात्मक तौर से अ, ये कैसे पेश आता है? मतलब ज- वो अ, कविता अ, में वो नज़र आता है ये पॉलिटिक्स, या ट्यून में नज़र आता है? जैसे कि अन्ना भाऊ साठे वगैरह का तो पोवाड़ा अ, का जो फॉर्म था अ, वो यूज़ होता है अ, जहाँ तक मेरी जानकारी है।
हम्म, हम्म।
तो अ, तो संगीतात्मक रूप से वो किस तरह से प्रकट होता है? आप उदाहरण अ, हमें सुना के।
देखिए, वो ये जो शायर जो लोग आए हैं ना,
हाँ।
ये डाउन ट्रोडन कम्युनिटी से ज़्यादा करके आए हैं।
हम्म।
They are organic intellectuals.
तो उनके साथ में उनका ट्यून्स भी रहता है, उनका कल्चर भी रहता है, उनकी शब्द का जो मतलब जो पोएट्री है वो भी स्ट्रांग है क्योंकि वो मट्टी से जुड़ित है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये तीन चीज लेके आते हैं, एक म्यूजिक लेके आते हैं,
हम्म।
एक परफॉर्मेंस का तरीका लेके आते हैं, और तीसरा है उसकी पोएट्री।
हम्म, हम्म। हम्म।
हम्म, जो अन्ना भाऊ साठे है वो लोग लिखते हैं पूरे मतलब जो किसानों के लिए और जो भी किसान किसान के साथ में जुड़ित लोग हैं उनके लिए गान।
हम्म। हम्म।
हम्म, दौलतीच्या राजा उठून सर्जा हक दे शेजाऱ्याला रे शिवारी चला, हक दे शेजाऱ्याला रे शिवारी चला, संधीलाय नामी आली या औंदा, सावकारशाहीचा विकारी कुंदा, आरपार खुपसून पाडायचा रेंदा, उपटून मुळी घाल पायदळी तुडवून आला गेला रे शिवारी चला।
तो इसमें अ, अ, मतलब कुछ खास ट्यून्स होते हैं ना, मतलब या उसमें वैरायटी है काफ़ी या?
बहुत वैरायटी है।
हम्म।
एक तो ओरिजिनल जो ओरल ट्रेडिशन में हमारे देश में अलग अलग जातियों के गाने हैं।
हम्म।
हमारा देश जातियों का देश है,
हम्म।
तो म्यूजिक भी जातियों में बट चुका है।
हम्म।
एक कॉमन म्यूजिक है जो फोक जिसको बोलते हैं, जो लोगों का होता है, सारे लोग गाते होंगे, ठीक है, वो एक है। फिर विशिष्ट जातियों का भी म्यूजिक है।
हम्म।
तो इसे इस देश में इंटरटेनमेंट करने वाली जातियां हैं,
हम्म।
इंटरटेनमेंट करने वाले जातियों के इंटरटेनमेंट करने वाली जातियां हैं। तो मतलब ये बहुत कॉम्प्लेक्स है।
हम्म, हम्म।
तो अलग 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 जातियों के अलग अलग मतलब जो धाराएं हैं वो अलग अलग उनका ट्यून है, म्यूजिक उनका बहुत रिच है।
हम्म। हम्म। तो ये लोकशाही ट्रेडिशन में ये सारे आ जाते हैं, सारे इस्तेमाल किए हैं।
सा, सारे फॉर्म्स को हम इस्तेमाल किए हैं, तो इसके लिए इसका ट्रेडिशन बहुत रिच है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये क्या होता है कि जो ओरिजिनल ट्यून होता है वो तो भगवान का रहता है या खुद के दुख के बारे में होगा या सामूहिक दुख के बारे में होगा, लेकिन जब हम लोग उसको लेके आते हैं, मतलब मेरा खास करके हम लोगों ने स्टडी किया है कि फोक ट्यून्स को ढूंढने के लिए मैं जब मैं स्टूडेंट था तो हम गांव-गांव में जाके फोक का पूरा मतलब ट्यून्स जो है वो लेके आते थे।
हम्म। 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 हम्म।
रात रात भर उधर उधर ही बैठते, मतलब रात भर उनका सुनना, और रिकॉर्डिंग की सुविधा है तो ठीक है, नहीं तो ध्यान में रखना।
हम्म। हम्म।
तो वैसे मैंने बहुत सारे लोगों के साथ में टाइम गुजारा है।
हम्म।
जैसे कि ये हमारे उधर पोतराज नाम का चीज़ होती है, पोतराज बोलेगा तो ऐसा डप्पू बजा के गाना गा के नाचता है।
हम्म।
तो छः महीना के लिए मैं एक ऐसे पोतराज के साथ में घुमा हूँ जब when I was in college, Kabirpanthi bhajan.
hmm. हम्म।
छः महीना वो लोग मुझे कोई समझ में नहीं आता था कि मैं कौन है, लेकिन मैं उनके अंदर मिक्स हो होके गया छः महीना उनके लिए, और उधर से कुछ ट्यून लाए,
हम्म। हम्म।
रास्ते से कुछ ट्यून लाए। तो ऐसे इस तरह से हम लोग गांव-गांव में जाके ट्यून लाए, लेकिन ट्यून वैसे का वैसे इस्तेमाल नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म। कुछ आप थोड़ा उदाहरण दे सकते हैं, जैसे कबीर पंथी भजन हो या हम्म।
उदाहरण देता है, अभी देखो, अभी कबीर का है ना, ये जो दंगे होते हैं, अभी तो दिल्ली में दंगे हो, हो गए, तो औरत लोग रिलीजन की तरफ किस तरह से देखते हैं, वो गाना लिखा मैंने।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो और वो नागरिक नाम का जो सिनेमा है उसमें ये गाना आया, उसको अवार्ड भी मिला।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये जब रास्ते पे मारने लगा लोगों को ये फासिस्ट लोग, तो मैंने वो अवार्ड वापस कर दिया।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो ये गाना है, नाही हिंदू ग मारला, नाही मुस्लिम मारला, माणूस मारला बया माणूस मारला, माझा हुसेन मारला, बया किसन मारला, माणूस मारला, बया माणूस मारला।
हम्म।
ये हजार भजन सुनने के बाद में इससे एक ट्यून निकाला है।
हम्म। एक ट्यून निकला है। हम्म।
वैसे जो पोतराज के साथ में हजार गाना उसका सुना देवी का, उस एक ही वो भी औरतों के बारे में है कि औरतों औरत लोग किस तरह से फील करते हैं, मतलब जो इंसान की ज़िंदगी के साथ में जो खिलवाड़ है वो देखते हैं तो किस तरह से उसको लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो गाना बया पहाटच्या ग पारी कुणी नव्यान गाणे गातो, नव्यान गाणे गातो, धक्का चावडीला देतो गा माझे माई, धक्का चावडीला देतो गा माझे माई, धक्का चावडीला देतो गा माझे माई।
हम्म।
तो ये उसका स्टाइल है, लेकिन ये एग्जैक्ट नहीं है।
हम्म। हम्म।
हम वो हजार गाना सुन के पहले तो हम लोग रॉ को लेके आते हैं, फिर उसको कंटेंट बदलते हैं।
सुन के। हम्म। हम्म। हम्म।
ये फॉर्म है, ये कंटेंट बदले होने से फॉर्म बदले हो जाता है।
हाँ, वो तो है।
तो फॉर्म को रिवोल्यूशनराइज करने का एक काम जो है वो हर एक प्रोटेस्ट म्यूजिशियन को करना पड़ता है।
हम्म। आपके गाने में मुझे एक चीज़ बहुत अ, अ, लगा है, वो ये है कि प्रोटेस्ट गाने का मतलब ये नहीं है कि हमेशा सीरियस रहना है।
हम्म।
हास्य का जो रस है बहुत निकल के आता है, उभर के आता है।
हाँ, वो तो हाँ,
जैसे एक आपका ग- गाना मुझे बहुत पसंद है, हिंदी अ, में जो है लफड़ा काइको रे।
हाँ, हाँ। देखिए, मैं मुझे लगता है कि इस देश का जो कल्चरल हेजिमनी है, अभी कितना लोग समझेंगे मुझे मालूम नहीं, हेजिमनी को बराबर से हिंदी शब्द मुझे मालूम नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो कल्चरल हेजिमनी जो है वो रूल करता है।
हम्म।
The politics of this country is cultural politics, और ये माइंड बनाता है, और ये माइंड बनाना गुलाम कर देता, एक बार गुलाम कर दिए तो कार्यक्रम फिट हो जाता है।
हम्म।
तो ये कल्चरल हेजिमनी काम करता है। तो ये कल्चरल हेजिमनी क्या है कि जो तुम नहीं हो वो तुम हो करके उसको समझाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वो दूसरे के लिए मतलब जो अपने गुलामी के, मतलब जैसे कि औरत लोग मनुस्मृति के समर्थन में खड़ी होती है या मनुस्मृति की पूजा करती है, तो मतलब उसकी मुक्ति के द्वार बंदी हो चुकी है ना, खत्म हो चुका। तो वो गाना जो है, ये पूछता है कि घड़ी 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 लपड़ा काय कुरे, ये लोचा काय कुरे, झोपड़े में झंझट झमेला काय कुरे। इसके बाद में बोलता है वो है कि तुम्हारे भगवान अलग है, तुम काय को दूसरे के भगवान के लिए लपड़ा कर रहे हो पप्पू, तुम्हारा जिंदगी अलग है, औरतों का जिंदगी अलग है, ये मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, मेल डोमिनेटेड रिलीजन है, तू क्यों मर रही है खाली पुकट, लेन नहीं देन नहीं, तू कहीं को मर रही है उनके लिए।
हम्म। हम्म।
तो उनका उनके जिंदगी के सच के साथ में उनके इनकाउंटर कर देना या उनका पहचान करके देना।
हम्म।
ये पूरा लंबा गाना है, आधा घंटा से ऊपर जाता होगा ना, उसमें पूरा पोलराइजेशन जो है,
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म, नजर आता है।
ये पोलराइजेशन की भाई तुम्हारा नहीं है ये, तुम काय को काय को नाच रहे हो, दंगाई भगवान काय को चाहिए, दंगाई भगवान के काय को पूजा करने का, अरे दंगा नहीं करते वैसे भगवान की पूजा करो भाई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये ये जो गाना है ये पूरा कॉमेडी गाना है, मतलब हमारी जिंदगी क्या है और वो क्या दे रहे हैं हमको।
हम्म। हम्म, हम्म। तो आपके गाने में ये मुझे बहुत ही पावरफुल लगता है कि आप इस तरह से ऑडियंस के साथ वन टू वन एस्टैब्लिश करते हैं।
हाँ।
और फिर
हाँ, वो तो हमारा परिस्थिति जो है, अभी हमको एस्थेटिक जो है हमारा,
हम्म।
हमारा एस्थेटिक ब्राह्मणिकल एस्थेटिक से ऊपर से थोप दिया है, लेकिन वो हमारा एस्थेटिक है क्या?
हम्म। हम्म।
तो वो ये है कि वो क्यों कैसे करते हैं, ये हेजेमनी एस्थेटिक भी थोप देता है और हमारा कुछ अलग होता है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो हमारे इतना सुंदर होने के बावजूद में और मेजोरिटी में होने के बावजूद में हम क्यों ऐसा जा रहे चक्कर में?
हम्म।
तो ये ये चीज़ें जब समझाते हैं तो लोगों का अपनी ज़िंदगी में दिखते हैं तो लोग हंसते हैं।
हम्म। तो संभाजी भाई, बहुत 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 शुक्रिया आज स्टूडियो में हम, हमसे आके बात करने के लिए।
हम्म। हम्म।
अ, दो चीज़ें जो आप कह रहे हैं कि एक ह्यूमनिज्म और एक लोगों के रोज़मर्रा की ज़िंदगी के साथ जुड़े रहना और उस चीज़ को संगीतात्मक रूप से, हास्य के रूप से प्रकट करना, अ, ये आपके संगीत का सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ मुझे लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you for watching this episode of Waqt Ki Awaaz, Lafda Kaiko Re. We will be back again soon. Keep watching NewsClick.
पुकारते पुजारी पुकारते हैं मौला, खतरे में राम लल्ला, खतरे में यीशु अल्लाह, खतरे की खबर इनको, भगवान से कनेक्शन है, अल्लाह से कनेक्शन है, लल्ला से कनेक्शन, खबरों की खबर इनको, देवों से बातें चलती, घंटियां मोबाइल की सब स्वर्ग में ही बजती। ये ऐसे बातें करते।
करते। हाँ।